है आपका आपके अपने चैनल studywithpradeep में। दोस्तों आज हम लोग चैप्टर नंबर फोर डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम शैवाल है, यानी एल्गी के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। यह वीडियो आपके BPSC, यूपी TGT, PGT इन सभी परीक्षाओं को ध्यान में रख करके तैयार किया गया, खास करके TGT PGT के लिए। तो यह पीडीएफ आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। यह pdf wali class आप सभी लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है, शैवाल का सामान्य परिचय, उसका Classification, स्ट्रक्चर, फीचर और डिफरेंट क्लास के बारे में पढ़ना है, पिगमेंटेशन के बारे में पढ़ना है, economic importance पढ़ना है। इतनी ही टॉपिक हमारे बिहार के सिलेबस में दिया गया है। तो पहले हम बिहार के सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको डिस्कस करते हैं, फिर आगे की चीज़ों को ऐड करके हम आपको आगे बताते रहेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ पे टॉपिक से। यहाँ पे पहला नंबर है शैवाल। शैवाल के बारे में देखते हैं शैवाल क्या है। तो शैवाल के बारे में अगर यहाँ पे ध्यान दें तो कह रहा है शैवाल जो है पर्णहरिम युक्त, यानी एक क्लोरोफिलस प्लांट होता है। इसके पहले हमने फंजाई पढ़ा था जिसमें आप बताए थे कि नॉन क्लोरोफिलस प्लांट होता था, इसमें पर्णहरिम नहीं पाए जाते थे, परंतु ये एक ऐसा पौधा है जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, यानी पर्णहरिम पाए जाते हैं। संवहन ऊतक रहित, यानी यहाँ पे वास्कुलर बंडल नहीं पाए जाते हैं। वास्कुलर बंडल में कौन आता है? जाइलम और फ्लोएम। यहाँ पे जाइलम और फ्लोएम नहीं पाए जाते हैं, यानी वास्कुलर बंडल नहीं पाए जाते, संवहन ऊतक रहित। थैलोफाइट्स, थैलोफाइट्स का मतलब होता है जड़, तना तथा पत्ती नहीं पाई जाती, यानी ऐसे पौधे जिसमें जड़, तना तथा पत्ती नहीं पाए जाते हैं, ऐसे पौधे को हम लोग क्या कहते हैं, थैलोफाइट्स कहते हैं। ये जलीय होते हैं, इनका वातावरण जो होता है ये जल में ही विकसित होते हैं, तो जल जलीय वातावरण में विकसित होते हैं। वास्तविक जड़ तना पत्ती का अभाव होता है, यानी थैलोफाइटा है तो ये सामान्य सी बात है कि इसमें वास्तविक जड़ तना पत्ती नहीं पाई जाएगी। शैवालों में लैंगिक जनन के बाद भ्रूण का विकास नहीं होता, यानी जब इसमें लैंगिक जनन होता है तो एम्ब्रियो फॉर्मेशन नहीं होता है। हालांकि शैवालों में जो लैंगिक जनन होता है वो तीन प्रकार से होता है, आइसोगैमस, एन आइसोगैमस और ऊगैमस टाइप का होता है, लेकिन यहाँ पे एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता, यानी भ्रूण का विकास नहीं होता है। अतः आर्य छुटेकर, आर्य छुटेकर वही व्यक्ति हैं जिन्होंने फाइव किंगडम सिस्टम Classification दिया था 1969 में। आप सबको मैंने इसके पहले चर्चा किया था और बताया था कि आर्य छुटेकर के द्वारा फाइव किंगडम सिस्टम Classification दिया गया था, जिसमें इन्होंने पहला जगत जो बनाया था मोनेरा जगत बनाया था, जिस मोनेरा जगत में सभी प्रोकैरियोटिक जीवों को रख दिए थे। दूसरा जगत इन्होंने प्रोटिस्टा बनाया था, जिसके अंतर्गत इन्होंने सभी एक कोश की यूकैरियोटिक जीवों को रख दिया था। तीसरा जगत इन्होंने कवक बनाया था, जिसके बारे में हमने अभी अभी चर्चा कुछ देर पहले की। और चौथा जगत जो आपके सामने है वो है प्लांटी, और पांचवा जगत जो है आपका वो कौन है, तो वो होता है जंतु जगत। तो आर्य छुटेकर ने इन्हें ही प्रो, जगत प्रोटिस्टा के उपजगत फाइकोबायांट के अंतर्गत रखा था, यानी शैवाल को जो सबसे पहले किसने, आर्य छुटेकर ने जगत प्रोटिस्टा के फाइकोबायोंट के अंतर्गत रखे थे, परंतु कुछ वैज्ञानिकों ने विकासी पूर्वता के आधार पर इन्हें पादप जगत के अंतर्गत थैलोफाइटा के अंतर्गत रख दिया। अब आते हैं शैवाल विज्ञान में। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत शैवालों का अध्ययन किया जाता है उसे शैवाल विज्ञान या एल्गोलॉजी कहलाते हैं। क्या कहलाता है? एल्गोलॉजी कहलाता है। F F Fries F F Fries ने अपनी पुस्तक structure of reproduction in algae, F F Fries की पुस्तक का नाम है structure and reproduction in algae में विस्तृत वर्णन किया है। एफ एफ फ्रीज ने शैवाल विज्ञान का जनक कहा जाता है। एफ एस फ्रीज को शैवाल विज्ञान का पिता या जनक कहा जाता है। प्रोफेसर ओ एम आयंगर को भारतीय शैवाल विज्ञान का जनक के नाम से जाना जाता है। यूपी में ये प्रश्न खूब पूछे जाते हैं। किसी भी ब्रांच के पिता का नाम यूपी में कॉमन है कि एक दो प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, और बिहार में भी ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं, एमपी में भी ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं। तो ये दोनों पॉइंट आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। जो पॉइंट हाईलाइट की गई हैं वह परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण पॉइंट्स के रूप में ही हैं, जिन्हें आप आसानी से आसानी से याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं, लिख सकते हैं। उसे चाहे जैसे याद करना आपको आवश्यक है, क्योंकि परीक्षा में ऐसे प्रश्न आपके सामने आए तो वो गलत नहीं होने चाहिए, जो चीज़ें आपकी पढ़ी हुई हैं। आगे बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न, अगली हेडिंग है शैवालों का सामान्य लक्षण। यानी सामान्य लक्षण अगर हम शैवालों का जानना चाहते हैं तो कौन से लक्षण ऐसे हैं जो सामान्य लक्षण की श्रेणी में रखे जाएंगे। कह रहा है ये जल तथा नमीदार स्थानों पर पाए जाते हैं, यानी इन्हें उगने के लिए जलीय आवास आवश्यक है, और खास करके अगर नमी युक्त स्थान होगा, यानी मिट्टी हो लेकिन नम, नमी हो वहाँ पे, या पौधा हो तो उसमें नमी हो, तो वहाँ पे यह आसानी से उग आते हैं, यानी ग्रो कर जाते हैं। दूसरी पॉइंट है शैवालों में शारीरिक थैलसाभ यानी जड़तना पत्ती का अभाव होता है, वास्तविक जड़तना पत्तियां नहीं पाई जाती हैं। कोशिका भित्ति मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है। अब ये एक अच्छी पॉइंट है कि इसकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। कोशिकाओं में पर्णहरिम उपस्थित होता है, यानी कोशिकाओं के अंतर्गत क्या पाए जाते हैं, क्लोरोफिल पाए जाते हैं, यानी यह अपना भोजन स्वतः बना सकता है। पर्णहरिम की उपस्थिति के कारण यह स्वपोषी होते हैं। पर्णहरिम की उपस्थिति के कारण इन्हें क्या कहते हैं, स्वपोषी, अर्थात प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपने भोजन बनाने की क्षमता इसके पास पाई जाती है। प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं। संचित भोज्य पदार्थ मंड यानी स्टार्च के रूप में, कभी-कभी वसा और तेल के रूप में भी संचित भोजन इनका होता है।
जनन तीन प्रकार से होता है। देखिए, जब आप रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे पादप में जनन, तो पादप में जनन मुख्यतः होते दो प्रकार के हैं, लेकिन कई पुस्तकों में ऐसा दिया गया है कि अलैंगिक जनन का जो कायिक जनन वाला पार्ट होता है उसे अलग कर देते हैं, तो उसी के आधार पर तीन प्रकार से जनन होता है। पहला कायिक या इसी को वर्धी जनन कहते हैं। जब शरीर का पौधे में दो हिस्सा होता है, जो शरीर का हिस्सा होता है उसे कायिक भाग कहते हैं, और कायिक भाग से जब टूटने से या कायिक भाग के एक्स्ट्रा ग्रो करने से, मुकुल के बनने से जब नए पौधे का विकास होता है तो उसे हम लोग कायिक जनन कहते हैं। अलैंगिक जनन जिसमें बिना लिंग के यानी एक पुरुष एक ही स्पीसीज से नई जातियों का विकास हो जाता है तो अलिंगी जनन कहते हैं। और लैंगिक जनन जिसमें दोनों जातियां होनी चाहिए यानी नर और मादा दोनों के गैमीट आपस में मिल करके निषेचन की प्रक्रिया को पूरा करें, ऐसी घटना को लैंगिक जनन कहा जाता है। अलैंगिक जनन, अलैंगिक जनन या अलिंगी जनन विभिन्न प्रकार के अचल यानी जो चलायमान नहीं है तथा चल बीजाणुओं के द्वारा बीजाणुधानियां एक कोशिकीय होती हैं। जननांग समानता एक कोशिकीय होते हैं, बहुकोशिकीय तथा आवरण विहीन होते हैं। निषेचन क्रिया में बने युग्मनज यानी जो जाइगोट बनता है, निषेचन जब होगा तो यन और यन आपस में मिलेंगे और ऐसी घटना में टू एन का निर्माण होगा, उसी को हम लोग जाइगोट कहते हैं, हिंदी में युग्मनज कहा जाता है। बहुकोशिकीय भ्रूण का निर्माण नहीं करता, लेकिन जाइगोट तो बनता है लेकिन भ्रूण का निर्माण नहीं होता है। यह प्रक्रिया आपको याद रखनी होगी। वासस्थान, इनका वासस्थान कहाँ है, कहाँ पाए जाते हैं? शैवाल जो होते हैं ताजे जल, ठीक, गर्म जल के झरने, समुद्र, भीगी मिट्टी, पेड़ों के तनों तथा चट्टानों पर पाए जाते हैं। कुछ शैवाल तल में उपस्थित कीचड़ में रहते हैं जैसे कि कारा। कुछ शैवाल पानी के अंदर जो तल होता है जहाँ मिट्टी होती है उस मिट्टी के कीचड़ में पाए जाते हैं, उदाहरण है कारा। कुछ शैवाल झील व तालाबों के किनारे पर पाए जाते हैं, उदाहरण है जिगनिया, जिगनी, जिगनिमा। जिगनिमा जो है ये झील और तालाबों के किनारे पर पाए जाते हैं। कुछ शैवाल गर्म झरनों में पाए जाते हैं, रह करके 70 से 80 डिग्री टेम्परेचर पे, 80 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पे अपना जीवन चक्र पूरा करते हैं। कुछ पानी में तैरते रहते हैं जैसे कि वालवाक्स। कुछ शैवाल दूसरे शैवालों के साथ मिलकर तालाबों के किनारे पाए जाते हैं जैसे कि स्पायरोगायरा। कुछ शैवाल दूसरे शैवालों के साथ मिलकर के तालाबों के किनारे पाए जाते हैं जैसे कि स्पायरोगायरा। कुछ शैवाल अधिपादप के रूप में दूसरे शैवालों या पेड़ों की टहनियों पर उगते हैं जैसे कि ओडोगोनियम। अब ये आपके एक एक प्रश्न है, एक एक पॉइंट, एक एक प्रश्न छुपा हुआ है, अब इसे आपको याद रखना होगा। अब ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसे कितना आसानी से आप पढ़ते हैं। पीडीएफ जो लोग हमारे साथ पेड बैच में जुड़े हैं उन्हें पीडीएफ भेजा जा चुका है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ चैनल को देना है और उस पर नीचे नंबर दिया गया, उस नंबर के थ्रू आप जा कर के वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ दे करके आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं और इसके साथ ही साथ आपको और भी काम की चीज़ें मिलती रहती हैं। प्रोटोडर्मा एक ऐसा शैवाल है जो कछुओं की पीठ पर उगता है। प्रोटोडर्मा एक ऐसा शैवाल है जो कछुओं की पीठ पर उगता है। क्लेडोफोरा घोंघे के ऊपर उगता है और क्लेडोफोरा जो शैवाल है यह पाइला यानी जिसे स्नेल कहते हैं उसके शरीर के ऊपर उगता है। कुछ शैवाल जंतुओं के शरीर के अंदर वास करते हैं, जैसे कि जूक्लोरेला। कुछ ऐसे शैवाल होते हैं जो पशुओं के शरीर के अंदर या जंतुओं के शरीर के अंदर निवास करते हैं। उदाहरण है जूक्लोरेला। आगे है सिफरोल्स जो कि चाय की, सिफरोल्स जो कि चाय काफी आदि की पत्तियों का परजीवी होता है। तो याद रखिएगा सिफरोल्स जो हैं ये इनकी पत्तियों का क्या होता है, परजीवी होता है। सेफ्रो, सेफ्यूरोस, ठीक है, सेफ, सेफ्लियोरोस जो है ये चाय काफी इत्यादि की पत्तियों का परजीवी होता है। कुछ शैवाल जैसे कि फिलोबियम स्फेग्निंग कोलम स्फेग्नम पर तथा रोडोकाइटियम स्प्लेंडिथिडिस एम्ब्रोसिया की पत्तियों पर परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। कुछ शैवाल समुद्र में अधिकता से पाए जाते हैं, उदाहरण सारगासम, ग्रेसिलेरिया, जिलेडियम इत्यादि। स्थलीय स्थानों पर मिट्टी की सतह पर भी कई प्रकार के शैवाल उगते हैं, उदाहरण है वाउकेरिया। पेड़ों की छालों, दीवारों और चट्टानों पर शैवाल पाए जाते हैं। बर्फ के बर्फ के पाए जाने, बर्फ होता है, बर्फ नहीं है, बर्फ होता है, ठीक है। बर्फ के पाए जाने वाले शैवालों के कारण बर्फ विभिन्न रंगों की दिखाई पड़ती है। उदाहरण है हिमेटोकाकस नेबिलिस। हिमेटोकाकस नेबिलिस के कारण एल्पाइन व आर्कटिक भाग में जमी, जीम बर्फ नहीं है, जमी बर्फ होगा, ठीक है, जमी बर्फ लाल रंग की दिखाई देती है। कुछ यूरोपीय पर्वत पर जमी बर्फ, ये भी गलत लिखा गया है, जमी बर्फ होगा, जमी बर्फ रेफ, रेफिडोनिमा और क्लेडोमोनास शैवाल की उपस्थिति के कारण हरे रंग के प्रतीत होते हैं। लाइकेन जो पौधों का एक विशेष वर्ग है, सहजीवी जीवन का अति उत्तम उदाहरण प्रस्तुत करता है। लाइकेन एक शैवाल तथा कवक का घनिष्ठ संबंध के साथ साथ ये दोनों आपस में पाए जाते हैं, जिसे मुचुलिज्म कहते हैं या सिम्बियाटिक एसोसिएशन कहा जाता है। दो अलग-अलग जातियां एक साथ रहती हैं और दोनों जातियां एक दूसरे को लाभ पहुंचाती हैं, ऐसे एसोसिएशन को सिम्बियाटिक एसोसिएशन कहा जाता है। यह एसोसिएशन का सबसे अच्छा उदाहरण लाइकेन होता है। आप एक बात और जानते होंगे, लाइकेन एक इंडिकेटर के रूप में काम करता है वायु प्रदूषण का। जहां पर वायु प्रदूषित होती है वहां पर लाइकेन नहीं उगते।
क्लेडोफोरा की एक जात एक स्पंज एक स्पंज एफडेसिया फ्लुवाइटिलिस में सहजीवी के रूप में रहता है। शैवाल की शारीरिक रचना। शैवाल एक कोशिकी तथा बहुकोशिकी दोनों रूपों में होते हैं, ठीक, दोनों प्रकार के होते हैं। एक कोशिकी शैवाल ये दो प्रकार के होते हैं, चल और अचल। इन शैवालों में कसाब के द्वारा गति होती है, जैसे कि क्लेमाइडोमोनास। अचल, इनमें कसाब की अनुपस्थिति के कारण गति नहीं होती, जैसे कि क्लोरेला। बहुकोशिकी निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, जैसे कि मंडली यानी कॉलोनी बनाने वाले। इन शैवालों में अनेक कोशिकाएं समूह के रूप में व्यवस्थित होकर मंडल बनाती हैं। कुछ मंडली शैवालों में कोशिकाओं की संख्या नियत होती है और कुछ में आकृति परिणाम, परिणाम, परिमाण निश्चित होता है। ये चल होते हैं। ये मंडल सिनोबियम या चल मंडल कहलाते हैं। उदाहरण वालवाक्स है और पेंडोराइना है। बहुकोशिकीय मंडली शैवालों में एक दूसरे प्रकार के मंडल गोलाभ मंडल भी होते हैं। इनमें कोशिकाओं में अनियमित संख्या होती है। ये अचल होते हैं लेकिन ये गति नहीं करते हैं, अचल रहते हैं, जैसे कि ईडोडिक्टियोन। समूहन जो ग्रुप बना के रहते हैं। इनमें कोशिकाएं एक अनियमित मंडल के रूप में पाई जाती हैं। ये दो प्रकार की होती हैं। पहला है कौन सा? पामेलॉयड अवस्था। इनकी कोशिकाएं म्यूसिलेज नामक एक लसलसे पदार्थ यानी जो चिपचिपा द्रव्य होता है से दबी रहती हैं। उदाहरण है टेटास्पोरा। और डेंड्राइट मंडल, ये भी अनियमित मंडल के रूप में होते हैं तथा इनमें कोशिकी म्यूसिलेज पदार्थ बनाकर इस प्रकार मुड़ जाती है कि पौधे की शाखाओं से प्रतीत होती हैं। उदाहरण है प्रोजियो प्रोजिनोक्लेडस। सूत्रवत कुछ फिलामेंटस होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। साधारण शाखी, उदाहरण है यूलोथ्रिक्स और जिग्निया, जिग्निमा। साधारण शाखी ऊपर कौन था? अशाखी था, ठीक है। उसके बाद साधारण शाखी उदाहरण है क्लेडोफोरा। विषम सूख अथवा हेट्रोट्राइकस, इनमें दो प्र, दो भाग होते हैं। एक क्षैतिज लेटा हुआ होता है और दूसरा भाग ऊर्ध्वाधर अवस्था में सीधे खड़े रहते हैं। उदाहरण है डापर नाइडियो नाइडियोप्सिस। अगला है आभासी मृदुतकी। कुछ शैवालों में तंतु निरंतर विभाजित होकर के अनेक शाखाएं बनाते हैं। ये शाखाएं अत्यंत पास-पास होकर के मृदुतकी संगठन की भांति दिखाई देती हैं। इनमें कुछ शैवालों में थैलस के मध्य में एकल केंद्रीय तंतु तथा इसकी शाखाएं होती हैं, तब इन्हें एक अच्छी कहते हैं। उदाहरण है पॉलीसाइफोनिया। कुछ शैवालों में थैलस के मध्य में एक से अधिक केंद्रीय तंतु होता है, इन्हें बहुअक्षी कहते हैं। उदाहरण है निमिलियन।
नलकी, ये शैवाल एक नली के रूप में होते हैं और इनमें पट नहीं होते, संकोशी होते हैं, इनकी असंख्य केंद्रक होते हैं। उदाहरण है वैकेरिया। मृदुतकी, बड़ी संख्या, कुछ बड़ी शैवालों के तने, पत्ती और जड़ों में समान रचनाएं दिखाई देती हैं। पत्ती जैसी रचना में मृदुतक कोशिका होती है और इनमें विभिन्न दशाओं में विभाजन होता है। उदाहरण है अल्बा। उच्च पौधों की भांति शैवाल, कुछ शैवाल ऐसे होते हैं जो बड़े पौधों की तरह अपना व्यवहार दिखाते हैं, जैसे कि कुछ शैवाल उच्च श्रेणी के पौधों की भांति होते हैं, जैसे कि कारा और सारगासम। पोषण, शैवाल स्वपोषी होते हैं। शैवाल कैसे होते हैं? स्वपोषी होते हैं। इनमें पर्णहरिम की उपस्थिति, शैवाल स्वपोषी होते हैं, इनमें पर्णहरिम की उपस्थिति के कारण प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा स्वयं अपने भोजन निर्माण की समर्थ क्षमता पाई जाती है। कुछ शैवाल परजीवी होते हैं। उदाहरण है, उदाहरण हर नहीं लिखा गया, ठीक है, उदाहरण है इसका सेफ्यूलोस, जो कि चाय, कहवा और मैग्नोलिया की पत्तियों पे अंतराकोश के स्थानों में भाग में लेते हैं। जनन, कहाँ चला गया भाई? जनन, शैवाल समुदाय में जनन मुख्य रूप से निम्नलिखित विधि, तीन विधियों द्वारा होता है। वर्धी या कायिक जनन, अलैंगिक और अलिंगी जनन या लैंगिक या लिंगी जनन। वर्धी या कायिक जनन, शैवालों में जनन की यह एक साधारण विधि है। इसमें पौधा थैलस छोटे छोटे टुकड़ों में विभक्त हो जाता है और प्रत्येक टुकड़ा बाद में एक नए पौधे को जन्म देता है। इस विधि को विखंडन कहते हैं। दूसरी विधि है अलैंगिक या अलिंगी जनन। इस विधि में पौधे की कुछ कोशिकाएं या कुछ कोशिकाओं का जीवद्रव्य विभाजित होकर के नए बीजाणु बनाता है। प्रत्येक बीजाणु मातृकोशिका से अलग होकर के एक नए पौधे को जन्म देता है। यह निम्नलिखित विधियों द्वारा होता है। अचल बीजाणुओं द्वारा प्रतिकूल परिस्थितियों में कोशिकाओं का जीवद्रव्य कोशिका भित्ति से अलग होकर के एक या अनेक अचल बीजाणुओं का निर्माण करता है। इनकी भित्ति पतली होती है और अनुकूल परिस्थितियों में प्रत्येक अचल बीजाणु एक नए पौधे को जन्म देता है। उदाहरण है क्लोरेला। सुप्त बीजाणु द्वारा इस विधि में प्रतिकूल परिस्थितियों में जीवद्रव्य कोशिका भित्ति से अलग होकर विभाजित होता है और कोशिका के मध्य में मोटी भित्ति वाले सुप्त बीजाणु बनते हैं जो अचल होते हैं। ये लंबी विश्राम अवस्था के बाद अनुकूल परिस्थिति में आने पर नए पौधे को जन्म देते हैं। उदाहरण है बौकेरिया।
एकाइनीट द्वारा इस विधि में कोशिका भित्ति मोटी होकर के एक गोल तथा कठोर रचना को जन्म देती है, इसे एकाइनीट कहते हैं। एकाइनीट प्रायः विपरीत एकाइनीट प्रायः विपरीत परिस्थितियों में बनते हैं और अनुकूल परिस्थितियां आने पर एकाइनीट स्वतः नष्ट होकर के नए पौधे को जन्म दे देते हैं। ऐसा किसमें होता है? क्लेडोफोरा में। पामेला अवस्था कभी कभी अचल या अचल बीजाणु मातृ कोशिका कभी कभी अचल या अचल बीजाणु मातृ कोशिका से बाहर नहीं निकलते, बल्कि मातृ कोशिका के अंदर ही चारों ओर एक श्लेष्मिक आवरण में घिरे जाते हैं। इस आवरण में जल रोकने की क्षमता होती है। इसमें इनमें विभाजन होता रहता है जिससे ये मंडल की अवस्था प्राप्त कर लेते हैं। इसे पामेला अवस्था कहते हैं। अनुकूल परिस्थितियों में आने पर ये मातृ कोशिका से स्वतंत्र होकर बाहर निकल जाते हैं और फिर प्रत्येक अचल या चल बीजाणु नए पौधे को जन्म देता है। उदाहरण है क्लेडोमोनास। ऑटोस्पोर द्वारा कुछ शैवालों में विश्राम जन्म मातृ कोशिका के अंदर ही नए पौधे के प्रकार की रचना बना लेते हैं, इन्हें ऑटोस्पोर कहते हैं। उदाहरण है क्लोरोकोकस में। पुटी या सिस्ट निर्माण द्वारा कुछ शैवालों में भोज्य पदार्थों की प्रचुरता में तथा प्रतिकूल परिस्थितियों में सुकाय या थैलस बहुकेंद्रकी या मोटी भित्ति वाले छोटे छोटे भागों में विभाजित हो जाता है, जो सिस्ट या पुटी कहलाते हैं। ये अनुकूल परिस्थितियों में नए पौधे को जन्म देता है। उदाहरण है बौकेरिया। टेट्रास्पोर्स द्वारा ये लाल शैवालों पॉलीसाइफोनिया में टेट्रास्पोरोफाइट्स की बीजाणुधानी में बनते हैं। ये अंकुरित होकर के नए अथवा युग्मकोद्भिद को जन्म देते हैं। कार्पोस्पोर्स द्वारा ये भी लाल शैवालों में मिलते हैं तथा अचल होते हैं। ये कार्पोबीजाणु उद्भिद में बनते हैं जिसका निर्माण युग्मनज के विभाजन के फलस्वरूप होता है। चल बीजाणुओं द्वारा इस विधि में अनेक इस विधि में अनुकूल वातावरण में द्विकशाभिकी या चतुर्कशाभिकी उदाहरण यूलोथ्रिक्स में तथा अथवा बहुपक्ष्माभिकी उदाहरण ओडोगोनिया में चल बीजाणु बनते हैं और मातृ कोशिका के फटने पर बाहर निकलकर नए पौधे को जन्म देते हैं। अलैंगिक जनन सॉरी लैंगिक जनन। लैंगिक जनन या लिंगी जनन शैवालों में विशेष प्रकार के युग्मकों के संयोजन द्वारा होता है। ये युग्मक युग्मकधानी में बनते हैं। युग्मकों के व्यवहार, रचना एवं प्रकृति के आधार पर लैंगिक या लिंगी जनन को तीन भागों में विभक्त किया गया है। समयुग्मकी कुछ शैवालों में युग्मक बाह्य आकार के एवं परिमाप में समान होते हैं। युग्मक कशाभिकी हो सकते हैं। उदाहरण है क्लेडोमोनास, डेब्रिएनम तथा यूलोथ्रिक्स अथवा अथवा अकशाभिकी उदाहरण है स्पायरोगायरा। समयु असमयुग्मकी कुछ असमान होते हैं। कुछ शैवालों में युग्मक बाह्य आकार की में तो समान होते हैं, किंतु कार्य व्यवहार परिमाण परिमाप में भिन्न होते हैं और युग्मक बड़ा होता है, दीर्घ युग्मक कहलाते हैं और निष्क्रिय होता है। दूसरा युग्मक छोटा और सक्रिय होता है, इसे लघु युग्मक कहते हैं। दोनों युग्मकों में कशाभिकाएं होती हैं। दोनों युग्मकों में संयोजन से युग्माणु बनता है और बाद में अर्धसूत्री विभाजन करके नए पौधे को जन्म देता है। उदाहरण क्लेमाइडोमोनास ब्राउनी और यूडोराइना इत्यादि। विषम युग्मकी प्रकार, इनमें नर युग्मक छोटा चल तथा द्विकशाभिकी होता है तथा मादा युग्मक बड़ा निष्क्रिय तथा अकशाभिकी होता है। नर तथा मादा युग्मक संयोजन के बाद युग्मनज कोक्सीफेरा, कारा, वालवाक्स, फ्यूकस तथा ओडोगोनियम में बाद में युग्मनज अर्धसूत्री विभाजन के बाद नए पौधे का निर्माण करता है। शैवालों में लैंगिक जनन में समयुग्मकी प्रकार को सबसे प्रारंभिक तथा विषम युग्मकी प्रकार को सबसे अधिक विकसित माना जाता है। शैवालों का वर्गीकरण। शैवाल तो सामान्य तौर पर शैवाल को तीन भागों में बांटा गया है, जैसा कि आप जानते हैं, लाल शैवाल, हरे शैवाल और भूरे शैवाल। शैवालों के सामान्य लक्षण यहाँ पे दिए गए हैं। डिवीजन है, सामान्य नाम है, प्रमुख वर्णक, संचित भोजन है, फ्लैजिला है, स्थिति, ये सब आपके यहाँ पे कह रहा क्लोरोफाइसी यानी हरे शैवाल, सामान्य नाम इसका क्या है, हरे शैवाल है। और इसमें जो वर्णक होता है, देखिए जो देखिए चार प्रकार के वर्णक पाए जाएंगे, चारों प्रकार के chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C, chlorophyll D. एक चीज याद रखिए कि ए बी हरे शैवाल में पाया जाता है, ए सी आपका भूरे शैवाल में पाया जाता है और ए डी आपके लाल शैवाल में पाए जाते हैं। याद करने का तरीका है, ए बी को याद कर लीजिए हरे शैवाल में, एसी में रहने वाले लोग हल्के भूरे हो जाते हैं, काले लोग भूरे होने, गोरा होने से पहले पहले भूरे होंगे, तो एसी में रहने वाला शैवाल कौन सा होगा, भूरा हो जाएगा। और रेड के लास्ट में डी है तो लाल शैवाल में ए तो कॉमन है सब में, डी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप बता सकते हैं कि हरे शैवाल में ए बी होगा, भूरे शैवाल में ए सी होगा और लाल शैवाल में ए डी। ये तीन प्रकार के आपके क्लोरोफिल पाए जाते हैं। हरे शैवाल में जो भोजन होता है, संचित भोजन जो रखते हैं वो स्टार्च के रूप में होता है, यानी मंड कहते हैं हिंदी में। कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। फ्लैजिला दो से आठ होते हैं, सामान्य होते हैं समान होते हैं और शीर्ष पर पाए जाते हैं। आवास इनका अलवणी यानी सादे जल में होता है, लवणीय जल में होता है और खारे जल में भी होता है। फियोफाइसी, फियोफाइसी को भूरे शैवाल कहते हैं। इसमें क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल सी पाई जाती हैं या इसी को फ्यूकोजेंथिन के नाम से भी जाना जाता है। इनका संचित भोजन मैनिटॉल लेमिनेरिन होता है। कोशिका भित्ति सेलुलोज अथवा एल्जिन की बनी होती है। फ्लैजिला की स्थिति दो होती है, असमान होती है और पार्श्वीय भाग में पाए जाते हैं। आवास इनका अलवण जल होता है, खारा जल होता है तथा लवणीय जल होता है। रोडोफाइसी लाल शैवाल को कहते हैं। इसमें क्लोरोफिल ए और डी पाया जाता है या फाइकोएरिथ्रिन पाए जाते हैं। फ्लोरिडियन स्टार्च इसका संचित भोजन होता है। सेलुलोज की बनी हुई कोशिका भित्ति होती है और जो फ्लैजिला होता है वह अनुपस्थित होता है। अलवण जल, खारा जल तथा लवण जल में पाए जाते हैं। बहुत से पादप वैज्ञानिकों ने समय समय पर शैवालों का वर्गीकरण किया है। ओसवाल्ड टिप्पो, जिसका Classification आपको पढ़ना है, ओसवाल्ड टिप्पो ने 1942 यानी 1942 के द्वारा किए गए पौधों के वर्गीकरण में उपजगत थैलोफाइटा में प्रथम सात संघ शैवालों के हैं। सन 1935 में प्रसिद्ध वनस्पति वैज्ञानिक एफ एफ फ्रीज ने वर्णकों के उपस्थिति, संचित भोजन और जनन की विधि के आधार पर शैवालों को 11 वर्गों में विभाजित किया है। यह वर्गीकरण सर्वाधिक मान्य है। इसी वर्गीकरण की रूपरेखा यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। पहला वर्गीकरण है जिसमें है आपका क्लोरोफाइसी या हरे शैवाल या हरी शैवाल। क्लोरोफाइसी, क्लोरोफाइसी या इसी को कहते हैं आइसोकोंटी या हरी शैवाल। ये ताजे जल में पाए जाते हैं। इसमें पर्णहरिम ए और बी होता है, यानी क्लोरोफिल ए या बी होगा, या कैरोटिनॉइड्स पाए जाते हैं। क्लोरोफिल ए और बी प्रभावी होने के कारण इनका रंग हरी घास के जैसा दिखाई देता है। क्लोरोप्लास्ट सुस्पष्ट होते हैं, यानी स्पष्ट क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। विभिन्न जात के क्लोरोप्लास्ट विभिन्न आकार के हो सकते हैं, जैसा कि डिस्क की आकार के, प्लेट के आकार के, जालिकावत या कप के आकार के, सर्पिल तथा रिबन के आकार के होते हैं। अधिकांश सदस्यों में क्लोरोप्लास्ट में एक या एक से अधिक पायरिनॉइड्स होते हैं। पायरिनॉइड में स्टार्च के अलावा प्रोटीन भी होता है। भोजन मंड के रूप में संग्रहित होता है और कुछ शैवालों में तेल बिंदुओं के रूप में भोजन संचित होता है। कह रहा भोजन इनका मंड के रूप में संचित होता है, लेकिन कुछ में तेल बिंदुओं के रूप में भी संचित होता है। हरे शैवाल में प्रायः एक कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है, जिसकी भीतरी सतह से सेलुलोज की बनी होती है और बाहरी सतह पेक्टोन की बनी होती है। कह रहा जो शैवाल होते हैं इसकी कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है, जिसकी भीतरी सतह से सेलुलोज की बनी होती है और बाहरी सतह किसकी बनी होती है, पेक्टोन की बनी होती है। प्रायः इनमें कायिक जनन जंतु के टूटने से अथवा विभिन्न प्रकार के बीजाणुओं के बनने से होता है। इनमें चल बीजाणु पाए जाते हैं। इनमें सभी कोशिकाएं कशाभिकाएं बराबर होते हैं। फ्लैजिला युक्त जो जो स्पोर में अलैंगिक जनन होता है और जो स्पोर जो स्पोरेंजिया अथवा चल बीजाणुओं द्वारा होता है। लैंगिक जनन में लैंगिक कोशिकाओं के प्रकार और लैंगिक कोशिकाओं के बनने में बहुत विभिन्न देखने को मिलती है तथा इसमें लैंगिक जनन सब युग्म समयुग्मकी, असमयुग्मकी और विषमयुग्मकी प्रकार का होता है। उदाहरण है यूलोथ्रिक्स, स्पायरोगायरा, क्लेमाइडोमोनास, वाल्वाक्स और कारा। जैंथोफाइसी या हेट्रोकॉन्टी, ये शैवाल हरे पीले रंग के होते हैं। इनमें क्रोमेटोफोर्स और जैंथोफिल मुख्य वर्णक के रूप में पाया जाता है। इसमें पायरिनोइड्स नहीं होते हैं और संग्रहित भोजन वसा के रूप में होता है। लैंगिक जनन दो विभिन्न लंबाई और पक्षमाभ युग्मकों द्वारा होता है। पर्णहरिम ए उपस्थित होता है, बी के स्थान पर पर्णहरिम ई होता है और उदाहरण है माइक्रोस्पोरा। क्राइसोफाइसी, इन पौधे में पर्णहरिम ए के साथ साथ पीला वर्णक फाइकोक्राइसिन भी पाया जाता है। यह एक कोशिकी, बहुकोशिकी तथा मंडली होते हैं। कोशिका भित्ति दो प्रतिच्छादी कपाटों द्वारा जुड़ी होती हैं। संचित भोजन तेल या अघुलनशील कार्बोहाइड्रेट्स ल्यूकोसिन के रूप में मिलते हैं। उदाहरण है क्रिसोस्फीरा। और उसके बाद है वे वेसिलेरियोफाइसी या डायटम्स। ये पीले, सुनहरे, भूरे अथवा हरे पीले रंग के होते हैं। इनमें डाइटोनिम्स नामक वर्णक होता है। पायरेनॉइड्स पायरेनॉइड्स उपस्थित होते हैं। ये एक कोशिकी होते हैं। इनमें चल अवस्था नहीं पाई जाती है। पर्णहरिम बी के स्थान पर पर्णहरिम सी होता है और अन्य वर्णक पर्णहरिम अल्फा अथवा बीटा कैरोटीन होते हैं। पेनुलेरिया इसका उदाहरण होता है। क्रिप्टोफाइसी, ये भूरे, लाल, नीले, हरे, पीले व हरे रंग के शैवाल होते हैं। प्रत्येक कोशिका में दो बड़े हरित लवक पाए जाते हैं जिन्हें पायरिनॉइड्स कहते हैं। ताजे जल तथा समुद्र में पाए जाते हैं। उदाहरण है क्रिप्टोमोनास। डायनोफाइसी या पेरिडिनी, ये गहरे पीले अथवा भूरे रंग के या लाल रंग के शैवाल होते हैं। संग्रहित भोजन मंड तथा तेल के रूप में होता है। केंद्रक बड़ा होता है और बहुत से डिस्क के आकार के क्रोमेटोफोर होते हैं। उदाहरण है पेरिडीनिया। क्लोर क्लोरोमेनिडिनी, ये चमकदार हरे रंग के या हरे पीले रंग के होते हैं। इनमें पर्णहरिम ए तथा कैरोटिनॉइड कैरोटीन वर्णक होते हैं तथा जैंथोफिल वर्णक की अधिकता होती है। संचित भोजन वसा पदार्थ के रूप में होता है। प्रजनन लंबाई के विभाजन द्वारा होता है। उदाहरण है वैक्यू वैक्यूलीरिया। युग युग्लिनिडी ये सूक्ष्म जंतुओं से मिलते जुलते होते हैं। इनमें आवरण रहित पक्षयुक्त जननांग पाए जाते हैं। इनमें पर्णहरिम पाया जाता है। इसका उदाहरण युगलिना है। फियोफाइसी या भूरी शैवाल, वर्ग नौ है। फियोफाइसी या भूरी शैवाल, ये शैवाल पीले भूरे रंग के होते हैं। इनके माप तथा आकार में बहुत विभिन्नताएं पाई जाती हैं। ये सरल शाखित तंतुमयी और एक्टोकार्पस से लेकर के सघन शाखित जैसे केल्प तक हो सकती हैं। इनमें फ्यूकोजेंथिन नामक मुख्य वर्णक पाया जाता है। इनका रंग जैतूनी हरे से लेकर के भूरे और विभिन्न सेट तक हो सकता है तथा ये सेट जैंथोफिल वर्णक फ्यूकोजेंथिन की मात्रा पर ही निर्भर करते हैं। इसके अतिरिक्त पर्णहरिम ए तथा सी कैरोटीन भी पाए जाते हैं। इनमें जटिल कार्बोहाइड्रेट के रूप में भोजन संग्रहित होता तथा यह लेमिनेरिन अथवा मैनिटॉल के रूप में हो सकते हैं। कायिक कोशिका में कोशिका भित्ति होती है और सेलुलोज की बनी होती है तथा इसके बाहर की ओर एल्जिन तथा जिलेटिनी अस्तर पाए जाते हैं। प्रोटोप्लास्ट में लवक होते हैं और इसके अतिरिक्त केंद्र में रसधानी तथा केंद्रक होते हैं। विभिन्न विखंडन विधि द्वारा कायिक जनन होता है तथा नाशपाती से आकर बोल दो फ्लैजिला युक्त जूस्पोर द्वारा अलैंगिक जनन होता है, जो फ्लैजिला असमान होते हैं और पार्श्वीय रूप से जुड़े होते हैं। इनमें लैंगिक जनन समयुग्मकी, असमयुग्मकी तथा विषमयुग्मकी। इसमें लैंगिक जनन समयुग्मकी, विषम, असमयुग्मकी तथा विषमयुग्मकी हो सकते हैं तथा युग्मक का संगम अंडधानी में होता है। इनमें युग्मक पा, पायरीफॉर्म की होती हैं और पार्श्व में दो फ्लैजिला पाए जाते हैं। फ्यूकस है, सारगासम है, डिक्टियोलेटा है, एक्टोकार्पस है और लेमिनेरिया है, इसके अंतर्गत आते हैं। रोडोफाइसी या लाल शैवाल वर्ग दस। रोडोफाइसी या लाल शैवाल इसमें आते हैं, लाल रंग के होते हैं। इसमें आर फाइकोएरिथ्रिन नामक वर्णक पाया जाता है। इसके अतिरिक्त इन पौधों में कुछ मात्रा में आर फाइकोसाइनिन, क्लोरोफिल या पर्णहरिम, कैरोटीन और जैंथोफिल भी पाए जाते हैं। लाल शैवाल में लाल थैलस प्रायः बहुकोशिकीय होते हैं तथा इसमें से कुछ की संरचना बहुत जटिल होती है। संग्रहित भोज्य पदार्थ को फ्लोरिडियन मंड के रूप में पाया जाता है। इस स्टार्च की रचना एमाइलोप्रोटीन तथा ग्लाइकोजन की तरह होती है। जनन अवस्था में अचल कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये प्रायः समुद्र में पाए जाते हैं। इनकी कायिक जनन विखंडन के द्वारा, अलैंगिक जनन अचल बीजाणुओं के द्वारा और लैंगिक जनन अचल युग्मकों के द्वारा होता है। इनमें लैंगिक जनन विषम युग्मकी प्रकार का होता है और इसके पश्चात निषेचनोत्तर यानी निषेचन के बाद विकास होता है। पर्णहरिम बी के स्थान पर पर्णहरिम डी होता है। उदाहरण है पॉलीसाइफोनिया, Batrachospermum, Gracilaria, Gelidium, Porphyra. और लास्ट वर्ग है मिक्सोफाइसी या साइनोफाइसी या नीली हरी शैवाल। इन शैवालों की कोशिकाओं में कम विकसित केंद्रक होता है। इनकी कोशिकाओं का रंग नीला हरा होता है, जो विशेष रूप से आर फाइकोसाइनिन नामक वर्णक के कारण होता है। इसके साथ ही कुछ मात्रा में सी फाइकोएरिथ्रिन, वर्णहरिम ए और कैरोटीन भी पाए जाते हैं। संग्रहित भोज्य पदार्थ विशेष प्रकार के मिक्सोफाइसियन मंड और प्रोटीन युक्त फाइकोफाइसियन कणों के रूप में पाए जाते हैं। इनमें कोई चल अवस्था नहीं होती, इनमें लैंगिक जनन नहीं होता है। ये पौधे एक कोशिकीय या तंतुमय होते हैं। उदाहरण नास्टाक। निमेटोफाइसी इस वर्ग में शैवालों में जीवाश्म रूप में पाए जाते हैं। शैवालों का आर्थिक महत्व। शैवालों का आर्थिक महत्व अगर हम देखें तो शैवालों का आर्थिक महत्व जो है आपका ये अगले वीडियो में हम लोग देखें। देखिए यहाँ पे 10 पीडीएफ आपके हो चुके हैं, 12 पीडीएफ हो चुके हैं, टोटल आपके पीडीएफ हैं 20। तो आगे का 8 पीडीएफ जिसमें आपको अभी दूसरे वीडियो में हम लोग करने वाले हैं शैवालों का आर्थिक महत्व। उसके बाद शैवालों का आर्थिक महत्व खत्म होने के बाद यहाँ पे एग्जाम पॉइंट्स हैं। तो एक काम करिए, आप शैवालों का आर्थिक महत्व कर लीजिए, एग्जाम पॉइंट्स को छोड़ दिया जाएगा, बाद में एग्जाम पॉइंट को हम आपका करवा देंगे। शैवालों का आर्थिक महत्व देख लेते हैं क्या क्या इसका आर्थिक महत्व है। ठीक है, शैवालों के आर्थिक महत्व की बात करते हैं तो शैवालों का आर्थिक महत्व खाद्य के रूप में, यानी शैवाल खाए जाते हैं। शैवालों में कार्बोहाइड्रेट, अकार्बनिक पदार्थ तथा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। Vitamin A, C, D, E इसमें मुख्य रूप से पाए जाते हैं। फियोफाइसी वर्ग में शैवाल पोरफायरा की विभिन्न जातियों, उदाहरण पोरफायरा अम्बिलिकस, पोरफायरा परफेक्टा जापान के कुछ देशों में भोज्य पदार्थ के रूप में खाए जाते हैं। एलेरिया, अल्बा, सारगासम, लेमिनेरिया आदि शैवाल साग के रूप में खाए जाते हैं। लेमिनेरिया नामक शैवाल से आयोडीन उत्पन्न होता है। अल्बा की, अल्बा को प्रायः समुद्री सलाद कहते हैं। स्कॉटलैंड में रेडिमेनिया पामेटा तंबाकू की भांति खाई जाती है। क्लोरेला तथा स्पिरुलिना एक कोशिकीय शैवाल हैं। इनमें प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है। इनका उपयोग अंतरिक्ष यात्रियों के लिए भोजन के रूप में किया जाता है। सारगासम तथा मैक्रोसिस्टिस विभिन्न समुद्री तथा कभी-कभी पालतू पशुओं में भोजन के रूप में काम आता है। कुछ शैवाल व्यावसायिक रूप से मछली पालन और तालाबों में उगाई जाती हैं जो भोजन का काम करते हैं। आजकल नहीं है, आजकल है, ठीक है। आजकल क्लोरेला को खाद्य सामग्री ज्ञान प्राप्त करने के लिए बहुत से वैज्ञानिक खोज रहे हैं। उनमें प्रोटीन्स और विटामिन ए और डी की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। यह शैवाल जापान में आइसक्रीम, पेस्ट्री, चावल और सैंडविच इत्यादि बनाने में और उसको सजाने में प्रयोग में लाया जाता है।
शैवाल का उपयोग व्यवसाय में। डायटोमियस मृदा, डायटोमियस डायटम्स की कोशिका भित्ति पर सिलिकॉन डाइऑक्साइड, सिलिकॉन डाइऑक्साइड अधिक मात्रा में पाया जाता है, जमा होता है, जो जीवित और मृत डायटम्स की जीवाश्म समुद्र की गहराई में जमा होते हैं और गहरी चट्टानों के रूप में होकर के डायटोमियस मृदा बनाते हैं। यह 1500 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान को सहन कर सकती हैं। इसके निम्नलिखित उपयोग हैं। चीनी मिलों में जीवाणु छन्नों के रूप में इसका उपयोग करते हैं। कांच और पोर्सलेन के निर्माण में इसका उपयोग करते हैं। बॉयलर तथा बात्या भट्टी बनाने में उष्मारोधी के रूप में इसका उपयोग करते हैं। धातु के प्रलेप, वर्निश, पॉलिश, टूथपेस्ट इत्यादि के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। और द्रव नाइट्रोग्लिसरीन, ये द्रव होगा, द्रव नाइट्रोग्लिसरीन तथा अवशेषक के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। एल्जिन, एल्जिन नामक, एल्जिन नामक पदार्थ समुद्री शैवाल उदाहरण एलिरे, एलेरिया लेमिनेरिया से प्राप्त किया जाता है तथा यह वल्केनाइजेशन में टाइपराइटर के रोलर तथा अज्वलनशील फिल्मों के निर्माण में महत्वपूर्ण सहायक सहयोग देता है। लकड़ी को अज्वलनशील बनाने, कृत्रिम रेशे तैयार करने तथा शल्य क्रिया के समय रक्त प्रवाह रोकने में, आइसक्रीम के बड़े क्रिस्टलों को बनाने में, बना, बनने से रोकने में इसका प्रयोग किया जाता है। कृत्रिम ऊन, जापान में सारगासम से कृत्रिम ऊन का निर्माण किया जाता है। कैरागीगन, कोन्ड्रस क्रिस्पस या आई, आयरिस मॉस you, यूकीमा नामक लाल शैवाल से श्लेष्मिक कैरोग्रीन नामक पदार्थ निकाला जाता है। इसका प्रयोग श्रृंगार प्रसाधन, जूतों की पॉलिश, शैम्पू इत्यादि, यानी जो ये फेस फेयरनेस क्रीम आती है उनमें इसका उपयोग किया जाता है। एगार एगार जिलेडियम तथा ग्लेसिरे ग्रेसिलेरिया जात के लाल शैवालों से प्राप्त एगार एगार नामक पदार्थ प्रयोगशाला में संवर्धन माध्यम में प्रयुक्त होता है। एगार एगार पदार्थ बनाया जाता है। अनेक शैवाल लेमिनेरिया फ्यूकस आदि बहुत से रासायनिक पदार्थों आयोडीन, ब्रोमीन, एसीटोन इत्यादि के निर्माण में उपयोग किए जाते हैं। शैवालों का औषधि महत्व क्लोरेला से या एक प्रतिजैविक क्लोरेल क्लोरेलिन तैयार की जाती है। यह क्रिस्टली होती है तथा 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर स्थिर रहती है। कारा तथा नाइटेला नामक शैवाल जलाशयों में उपस्थित मच्छरों को मारकर मलेरिया उन्मूलन में भी सहायक होते हैं। शैवाल अनुसंधान कार्यों में प्रकाश संश्लेषण की क्रियाओं का आधुनिक ज्ञान क्लोरेला नामक शैवाल पर किए गए प्रयोगों एवं अनुसंधान पर आधारित है। कुछ शैवाल उदाहरण एसिटिबुलेरिया तथा बेलोनिया आदि केंद्रक तथा कोशिका द्रव्य के आपसी संबंधों की खोज में प्रयोग किए गए थे।
शैवाल कृषि में मैक्सोफाइसी वर्ग के शैवाल जैसे कि नास्टाक, एनाबीना तथा वायुमंडलीय तात्विक नाइट्रोजन को पौधों में काम आने योग्य यौगिक में परिवर्तित करते हैं, जिससे भूमि की उर्वरा शक्ति को बढ़ा देते हैं। हानिकारक प्रभाव माइक्रोसिस्टिस, क्रोको, क्रोकोकस, लिंगबाया आदि जलाशयों में जल उफान पैदा करने, गंध उत्पन्न करने और पानी को सड़ाने में मदद करते हैं, जिससे मछलियां मर जाती हैं तथा जल पशुओं के पीने योग्य नहीं रहता है। शैवाल सेफिलोरोस वायरी वायरिसेंस की कुछ प्रजातियां चाय तथा चाय की पत्तियों पर परजीवी होते हैं और चाय का रंग गेरुई रंग का रोग प्राप्त करता है, यानी उसमें गेरुई रोग हो जाता है। इसके बाद आपका ये एग्जाम पॉइंट्स है, जो पीडीएफ भेजा जाएगा उसमें से आप एग्जाम पॉइंट्स को पढ़ लीजिएगा। एग्जाम पॉइंट्स के बाद ये आपके टोटल एग्जाम पॉइंट्स हैं। टोटल एग्जाम पॉइंट्स जो हैं ये आपके 68 एग्जाम पॉइंट्स हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। हम एग्जाम पॉइंट आपको अलग से करा रहे हैं तो उसमें पढ़ाएंगे। तो ये आज आपका शैवाल का एक महत्वपूर्ण चैप्टर आपका खत्म हो गया। कल हम लोग ब्रायोफाइटा के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय।